नमश्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे घर में किस तीशा में रखे हनमान जी की तस्वीर, बनेंगे सारे बिकड़े काम। तो दोस्तों, कहते हैं वास्तो शास्र के अनुसार हनमान जी की पूजा राम दर्बार के साथ करने से घर समृद्धि शाली बनता है। बजरंग बली को संकर्ट मोशन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि वो भगतों के कश्टों का हर लेते हैं। उनका आशिरवात हमेशा बनाये रखने के लिए घर में उनकी रखी गई तस्वीर या मुर्दी बहुत मानने रखती हैं। वास्तो शास्त्र के अनुसार हन्मान जी के तस्वीर या मुर्दी सही दिशा में लगाने से ज़्यादा लाब होता है। हन्मान जी सबसे ज़्यादा प्रभावशाली साबित होते हैं। वास्तो के अनुसार जिन घरों में हन्मान जी की तस्वीर दक्षिन दिशा में रखी जाती हैं, वहां सुक सम्रुद्धी आती हैं। ऐसे घरों में रहने वाले लोगों को कभी भी अन्न और धन की कभी कमी नहीं होती। घर के उत्तर दिशा में हन्मान जी की तस्वीर लगाने से घर में सकरात्मक्ता आती हैं। वास्तु की अनुसार बेडरूम में कभी में बजरंग बली की तस्वीर या मुर्दी नहीं रखना चाहिए। क्योंकि हन्मान जी ब्रह्मचारी थे। नियम का पालन ना करने पर अशुफल प्राप्त हो सकते हैं। घर में हन्मान जी की बैटी हुई एवं हवा में उर्ती हुई स्वरूप की पूजा करने चाहिए। खास तोर पर ग्रहस्तों के लिए उनके बैटी हुई रूप की पूजा करने से परिवार में खुशहाली आती है। जबकि जो लोग नोकरी या बिसनिस में तरक्की चाहते हैं, उनके लिए हन्मान जी की उर्ती हुई रूप की पूजा करना अच्छा होता है। हन्मान जी की मुर्ती कभी भी सीधे सीहासन पर नहीं रखना चाहिए। उनकी प्रतिमा रखते समय नीचे लार रंका आसन बिशाना चाहिए। ये शुक्ता का प्रतिक होता है। हन्मान जी को डुदराश की माला चड़ाने से भी उनकी कुरुपा मिलती है। इससे व्यक्ति का मन स्तीर रहता है, साथ ही उसे मानसिक शांती मिलती है मंगलवार के दिन हनमान जी को गुर से बने मीठी पूरी चड़ाने से उनकी कुरुपा मिलती है जोतिश शास्त्र की मताबिक विवाहित लोकों को बजरंवली की ऐसी तस्विक घर में लगानी चाहिए जिसमें पूरा राम दरबार हो, ऐसा करने से घर समृद्धिश आली बनता है तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने परिवार के साथ शेयर करें धन्यवाद